तो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे आलू की नमकीन बनाने का बहुत ही आसान तरीका। हम आपको दो तीन तरीके से बताएंगे कैसे बनाया जाता है आलू का नमकीन। ना ही इसको उबालना है और ना ही इसको धूप में सुखाना है, बहुत ही आसानी से बन के तैयार हो जाएगा। दोस्तों, आप इसको रख के जितने देर रख के खाना चाहते हैं खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने ले लिया है 500 ग्राम आलू। आलू आप देख ही सकते हैं, जो भी आपके घर आलू हो आप ले सकते हैं। तो आलू को मैंने अच्छे से धो लिया है। उसके बाद हमें क्या करना है, इसको छिलका निकाल देना है। तो दोस्तों ये आलू जो है कच्चा है, कच्चा ही आलू लेना है। उसके बाद हमें इसको छिलका निकाल देना है। तो इस तरीके से सब आलूओं को हमने छिलका निकाल दिया है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद इसको धो लेना है। तो आलू को मैंने धो लिया है। अब हमें क्या चाहिए, ग्राइंडर। तो ये देखिए तीन चार किस्म का इसमें है, एक चिप्स वाला और एक ये जो मैं इस पर रगड़ रही हूँ, ये देखिए किस तरीके से है। ये टेढ़ा टेढ़ा थोड़ा है, जैसे चिप्स होता है ना टेढ़ा टेढ़ा, वैसे ही है। तो इसको हम थोड़ा सा बनाएंगे, ठीक है। इस पे हमें कितना रगड़ना है, मतलब कितना इसको नमकीन बनाने के लिए हमने तो थोड़ा सा मैंने अभी इस पे नमकीन के लिए निकाला है। तो देखिए कितना हम निकाल रहे हैं इसमें से। आ, हम कई किस्म के बनाएंगे तो इसलिए हमें थोड़ा थोड़ा सब में से बना लेना है। तो दोस्तों अगर लंबा आलू रहेगा तो इसका लंबा लंबा होगा, देखिए किस तरीके से। इससे बड़ा अगर आपके पास आलू है तो बहुत ही अच्छा बनेगा। तो इसको हमें देखिए एक बड़ा बाउल में ले लेना है। उसके बाद तुरंत हमें इसमें पानी डाल देना है, नहीं तो ये काला हो जाएगा। तो इसको हमें अब साइड में रखना है। और यहाँ पे देखिए मोटा है और थोड़ा पतला पतला, इस पर हम उसी तरह से रगड़ लेंगे। और ये देखिए यहाँ पे मैंने चिप्स वाला ले लिया है। इसको बारीक आपको गोल गोल कट कर लेना है, आप चाहें तो पाँचुल से भी कट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए सबको मैंने अच्छे से पानी से धो लिया है। उसके बाद हमें इसको पानी से छान के ले लिया है। अब हमें क्या करना है, इसमें थोड़ा सा नमक डाल देना है। तो नमक हमें इसलिए डालना है ताकि इसमें जितने भी पानी है वो आसानी से निकल जाए और हमारा आलू का नमकीन जो है एकदम टेस्टी बने। तो इसको हमें क्या करना है, इस तरीके से अच्छे से मिला के मिक्स कर लेना है। तो इन सबको अच्छे से मैंने मिला के मिक्स कर लिया है। अब हमें क्या करना है, इसमें पानी डालना है। तो यहाँ पे देखिए हमें कौन सा पानी डालना है, एकदम गुनगुना पानी डालना है। तो इसको मैंने हल्की सी गुनगुना पानी कर लिया है। उसके बाद हम ये तीनों में हम पानी को डाल देंगे। तो दोस्तों ध्यान रखना है कि पानी जब भी डालें गुनगुना ही पानी डालें, एकदम गर्म पानी नहीं डालना है, नहीं तो एकदम बारीक बारीक आलू जो है टूट जाएगा। तो देखिए अब हमें क्या करना है, ये छोटा बाउल में था तो हम बड़ा बाउल में इसको रख देते हैं ताकि पानी इसके ऊपर अच्छे से आ जाए और इसको अच्छे से मिला लेना है। ये देखिए इस तरीके से मिला दें और मिलाने के बाद दो चार मिनट के लिए आप छोड़ भी सकते हैं। तो देखिए इन सबको अच्छे से मैंने मिला दिया है। ये देखिए इस तरीके से मिला दें। उसके बाद इसको दो चार मिनट के लिए छोड़ दें।
तो
अब हमें क्या करना है, पानी में से अच्छे से इसको छान लेना है। तो ये देखिए दोनों हाथों से हम क्या करेंगे, इस तरीके से पानी जो है जितना भी पानी इसमें का है अच्छे से निचोड़ लेना है। तो दोस्तों एक भी पानी इसमें नहीं रखना चाहिए। तो देखिए इस तरीके से हम हाथों से इसको निचोड़ लेंगे और किसी सूखा कपड़े पे हम इसको रख देंगे। तो सब आलूओं को मैंने इस तरीके से निचोड़ लिया है और जो गोल गोल मैंने काटा था ना उसको नहीं निचोड़ना है। तो देखिए यहाँ पे है, आप लोग देख ही सकते हैं एकदम दाना दाना है, एकदम पानी में नहीं है। तो यहाँ पे हम रख देंगे इसको एक सूखा कपड़े पे। आप किसी भी कॉटन पे रख सकते हैं, मतलब कॉटन का कपड़ा जो भी हो, तावल हो या ऐसा कपड़ा हो तो आप उस पर रख सकते हैं ताकि इसका पानी उसमें भी हम निकाल सकें। तो ये देखिए अब हमें इस पे रख के इसको अच्छे से इस तरीके से निचोड़ना है पानी, जितना भी हो सके उतना दोस्तों पानी इसको निकाल दें। तो ये देखिए पानी इसमें से किस तरीके से निकल रहा है ना, हाथों से निचोड़ने से पानी उतना नहीं निकल पाएगा जो दोस्तों जितना कपड़े से निकल जाएगा। तो ये देखिए एकदम दाना दाना हो गया है ना। ये देखिए अब हमें क्या करना है, इसको इस तरीके से थोड़ा सा और इधर करके हमें इसको फिर से एक बार निचोड़ लेना है। अब इसमें पानी नहीं निकलेगा और जो भी पानी इसमें से निकलेगा कपड़े में सोख लेगा। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से करके हमें निचोड़ लेना है। और इसी तरह से एक और मैंने बनाया था ना, इसे थोड़ा मोटा, उसको भी हम इसी तरह से पानी निचोड़ लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अब हमें क्या करना है, इसको फैला के रखना है। इस तरीके से हमें फैला देना है और इसको फैला के हमें इसी तरह से छोड़ देना है। तब तक हम जो भी है उसको भी हम इसी तरह से पानी निचोड़ लेते हैं। तो देखिए अब हमें यहाँ पे छोड़ देते हैं इसको और चलिए हम चलते हैं चिप्स जो मैंने बनाया था ना उसको हम दिखा रहे हैं कि किस तरीके से हमें उसे करना है। तो देखिए इसको हमें उस तरीके से पानी नहीं निचोड़ना है, इसको सूखा कपड़ा लेके इसको अच्छे से पोंछ लें।
तो दोस्तों इसको मैंने पोंछ लिया है। अब चलिए हम इसको दूसरे कपड़े पे रख के छोड़ देते हैं। तो इसको मैंने कवर करके छोड़ दिया है। चलिए अब चलते हैं गैस के तरफ। तो गैस पे यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं तेल को मैंने गर्म कर लिया है। तो दोस्तों ये रिफाइन ऑयल है, या आप चाहें तो मीठा तेल में भी इसको बना सकते हैं, लेकिन सरसों का तेल में नहीं। तो देखिए इसको मैंने थोड़ा सा डाल के चेक किया है, उसके बाद हम इसको निकाल देते हैं और निकालने के बाद पूरा भर के मैंने एक मुट्ठा इसमें डाल दिया है और गैस को हाई फ्लेम करके इसको एक मिनट के लिए ऐसा ही छोड़ दें। इसमें थोड़ा सा भी आपको इधर उधर टच नहीं करना है। तो दोस्तों एक मिनट हो गया है, आप लोग देख सकते हैं किस तरह से ऊपर आ गया है। अब इसको हमें इस तरीके से हिला लेना है ताकि ऊपर नीचे अच्छे से फ्राई हो जाए। दोस्तों बहुत ही अच्छा एकदम कुरकुरी बन के तैयार हो जाता है। बस दो से तीन मिनट लगता है इसको फ्राई करने में। और यहाँ पे देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना, एकदम फूल फूल गया है, बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसको मैंने बनाया था, बहुत ही टेस्टी लगा, तो मैंने सोचा चलो आपके साथ भी हम ये वीडियो बना के शेयर करते हैं, बहुत ही दोस्तों अच्छा लगता है। तो देखिए थोड़ा सा नरम है अभी, थोड़ा सा हम इसको और फ्राई करेंगे।
और यहाँ पे देखिए इसको बस 10 से 15 सेकंड के लिए और इसको हमें फ्राई कर लेना है। उसके बाद हमें क्या करना है, इसको निकाल देना है। तो आप तो देखते रहिएगा कि किस तरीके से हम इसको फ्राई कर रहे हैं, कितने पे हम इसको उतारेंगे। और यहाँ पे देखिए हो गया है एकदम कुरकुरी दोस्तों। इसको हम निकाल देंगे और निकालने के बाद फिर हम इसमें डाल के उसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो जितना हमारे पास ऐसा है, बारीक वाला मोटा वाला, इसी तरह से हमें इसको फ्राई करना है। उसके बाद हम चिप्स भी फ्राई करके आपको दिखाएंगे। तो ये देखिए दोस्तों, ये भी हो गया है। अब इसको हम निकाल देंगे। फिर हमें क्या करना है, जो चिप्स मैंने लिया था ना, उसको हमें फ्राई कर लेना है। तो इसको हम साइड में रख देते हैं। ये देखिए एक एक करके हम जितना भी है हमारे पास थोड़ा सा हम उसमें से डाल देते हैं। और डालने के बाद इसको हमें उलट पुलट के इसे फ्राई कर लेना है। मतलब दोस्तों हमें नहीं उलट पलटना है, ये आलू का जो चिप्स है उसको उलट पुलट के हमें फ्राई करना है। तो देखिए यहाँ पे हल्की से फ्राई हो गया है ना। गैस को हाई फ्लेम रखना है, गैस को मीडियम नहीं रखना है क्योंकि ये आलू है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए हमारा आलू का जो चिप्स है ना, बहुत ही अच्छे से ये फ्राई हो गया है। आप लोग देख ही सकते हैं। बस आधा मिनट और लगेगा, उसके बाद बहुत ही अच्छे से एकदम कुरकुरी फ्राई हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं किस तरह से इसका कलर जो है चेंज होना शुरू हो गया है। तभी इसको हमें क्या करना है, निकाल देना है। तो ये लीजिए दोस्तों, एकदम कुरकुरी हमारा आलू का चिप्स जो है बन के रेडी हो गया है। अब इसको हम निकाल देंगे और निकालने के बाद इसको हम साइड में रखेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा मूंगफली का दाना, तो इसको सीम दाना भी बोला जाता है। तो इसको हमें हल्के से फ्राई कर लेना है। ये देखिए डालते ही समय ये चटकना शुरू हो जाता है क्योंकि इसका जो छिलका होता है ना एकदम बारीक होता है। तो ये लीजिए दोस्तों, एक मिनट से कम ही लगा, फ्राई हो गया है। उसके बाद हम इसमें चिवड़ा डाल देते हैं और चिवड़ा को हम फ्राई कर लेंगे। तो दोस्तों चिवड़ा बहुत ही जल्दी से फ्राई हो जाता है और गैस को हाई फ्लेम में ही रखना है इसको। और ये देखिए फूल फूल के कितना अच्छा हो गया ना। अब इसको हम निकाल देंगे और निकालने के बाद ये लीजिए सबको मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है। ये देखिए आप लोग देख ही सकते हैं पांच किस्म का ये हमारे पास नमकीन हो गया है। इन सबको हम अच्छे से एक में मिक्स कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों एकदम कुरकुरी हुआ है ना, एकदम बहुत ही अच्छा लगता है। और ये भी बहुत ही अच्छा एकदम कुरकुरी फ्राई हुआ है दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं। ये देखिए कितने अच्छे से टूट जा रहा है ना, बहुत ही अच्छा लगता है। सर्दी के मौसम हो या गर्मी के मौसम में आप इसको नमकीन बना के रख दीजिएगा। आपके घर मेहमान आए या बच्चों के लिए आप दे सकते हैं, ये थोड़ा सा भी नुकसान नहीं करेगा, बहुत ही अच्छा लगेगा। तो ये देखिए इन सबको हम एक में मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए जो मोटा वाला था, पतला वाला था और ये हो गया सिमदाना, इसको हम डाल के अच्छे से मिला लेंगे। ऊपर से हम चिवड़ा भी डाल देंगे। उसके बाद ये देखिए मैंने लिया है थोड़ा सा जल जीरा, ये बहुत ही अच्छा लगता है दोस्तों, पेट के लिए बहुत ही अच्छा है। इसमें हम इसी को डालेंगे, आप चाहें तो इसमें
वो चाट मसाला होता है ना, वो भी डाल सकते हैं, वो भी चटपटा होता है, अच्छा लगता है। इसको हम दो पैकेट डालेंगे इसमें।
और ये है दूसरा पैकेट। तो दोस्तों इसमें हम दो ही पैकेट डाले हैं, इससे बहुत ही अच्छा एकदम चटपटा हो जाएगा। और ये देखिए आधे चम्मच के करीब मैंने इसमें डाल दिया है लाल मिर्च का पाउडर। ऊपर से हम इसमें नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। अब इन सबको अच्छे से हमें मिला के मिक्स कर लेना है। तो दोस्तों जो आलू का मैंने चिप्स बनाया था ना, उसको मैंने साइड में ही रखा है। और यहाँ पे देखिए इसको मैंने सब अच्छे से मिला के मिक्स कर लिया है। और ये देखिए थोड़ा सा मैंने इसमें नमक डाला है, थोड़ा सा इसमें मैंने लाल मिर्च का पाउडर भी डाल दिया है, थोड़ा सा जलजीरा भी इसमें भी मैंने डाल दिया है और मिला के मैंने मिक्स करके साइड में रख दिया है। तो ये देखिए दोस्तों हमारा मिक्स नमकीन बन के तैयार हो गया है। बहुत ही टेस्टी लगता है दोस्तों, आप एक बार इसको ज़रूर आजमा के देखिएगा, आप बार बार ऐसा ही बनाएंगे और बाज़ार का नमकीन जो है उसे भूल जाएंगे। तो ये आलू का बनता है दोस्तों, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो ये आलू का हमारा नमकीन बनाने का तरीका आपका थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।
और हाँ दोस्तों, कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा कि आलू का नमकीन बनाने का तरीका आपको कैसा लगा। तो चलिए यार गाइस, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया, thank you.